ये दोस्तों आप देख रहे हो महिंद्रा XUV300 का W8 वेरिंट इसके लिए काफी लोगों ने रिक्वेस्ट डाली थी तो आपकी विश पे ये वीडियो बन रहा है और रेड कलर पे भी बहुत सारे लोगों ने पूछ रखा था बहुत सारे लोगों ने पूछ रखा था बहु कि वीडियो के दोरान भी आपको प्राइस देखने को मिलता रहेगा साइड में शॉट्स में अब चलते हैं चलिए एक एक चीज करके बात करते हैं एक एक पार्ट की बात करते हैं तो बहुत ही बढ़िया सा फील आपको आता है स्टाइलिस सा फील आता जब आप इसको दिखते हो इधर बहुत ही वेल डिजाइंड सा अंदर आपको प्यानो ब्लैक और क्रोम का कॉम्बिनेशन मिलता है इधर आपको डिया गया और यह आपके फॉग लैंस हो गए पूरा यह प्यानो ब्लैक की बादरिंग मिलती है इधर काफी अट्राक्टिव सा इसको डिजा इसका काफी यह पूरा बहुत सकते हैं पूरी यह मिक्स डिजाइन पूरी लगेगी कहीं भी आपको कोई बीचीज आउट ऑफ डिजाइन देखने को फील नहीं होगी इसके फ्रेंट में इसकी जो की है वो दिखा देते हैं तो इतर आपको रिमोट कीज मिलती है जैसे आप बारा से खोल लेंगे इधर अपना बोनट एरिया पूरा देख लो फिर बढ़ेंगे आगे की तरफ कलर कैसा लग रहा है बताना जरूर लाइक बटन भी आपके वाल हिट कर सकते हो आपके व्यूज आटोमाटिकली मिल जाएंगे फ्रेंट प्रोफाइल पूरा चेक करा दि मिलती है इसका जो साइज है वो है 215 55 R17 बहुत ही थिन सी वील आज क्लाडिंग दी गई है जो डिजाइन को कॉप्लिमेंट कर रही है आपको ऐसा कुछ अलग से फील यहां पे नहीं होगा और आर्वियम्स आपको मिलते हैं बॉड़ी कलर पे और नीचे आपको मिलती ब्ला मिलती है संरूफ इंडियन को बहुत ज़्यादा पसंद होती है तो आपको भी यह मेरे हिसाब से अच्छी लगेगी ग्लॉसी फिनिश और डस्की फिनिश पे आपको पूरा यह मिलता आपका रूफ रेल और पीछे आपका एंटेना हो गया डोर हैंडिल्स दोस्तों आपको हो फिर बात करेंगे बैक की अधर साइट देख लो यह आपका डीजल विरेंट है डीजल का ब्रांडिंग पूरा प्रॉपर दिया है कि इसमें कोई भी कन्फूजन आपको ना हो अधर साइट भी पूरा आप इदर चेक कर सकते हैं अब बैक की बात करेंगे तो इदर आपक करेंग में बहुत ज़्यादा सेक्योर गाड़ी है बलकि इंडिया की सबसे ज़्यादा सेफेस्ट गाड़ियों में से गीनी जाती है बाकी आप इदर आप इसकी रेटिंग भी देख सकते हो पूरी रेटिंग आप इदर पॉस करके ग्लोबल अनकैप की वेबसाइट पर ज इस दिखा देंगे तो इधर इसका जो बूट है वो ओपन कर लेते हैं यह देखिए बहुत ही मस्त वाला स्पेस इदर दिया गया है इसकी जो डेप्थ है वो आप पूरी चेक कर लो बहुत अच्छा लगता इसको देखकर पहले तो जो यह कॉल्टी है ना जो कलर कॉंबिन इसके साथ में इधर इसका जो इंटीर है अब वो चेक कराएंगे तो यह देखिए और सबसे बढ़िया बात क्या है कि अंदर जाने की जो स्पेस है बाहर आने की स्पेस है काफी बढ़िया सी दी गई है और डोर की बात करते हैं तो डोर पॉकेंट पार्विंडो कंट्रोल क्रोम पे यह हैंडल दिया गया है क्वाल्टी बहुत मस्त लग रही है लगबग आपको तीन कॉंबिनेशन इधर प्रोवाइट करी गई है अब इधर देखते हैं हैड रेस्ट एजस्टिबल दिये गए हैं आम रेस्ट मुझे नहीं दिख रहा है 60-40 स्प्लेट सीट्स दी बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है इधर बैठ कर और बाकी इधर आप थाई सपोर्ट चेक कर लो और इधर पीछे मुझे कोई भी एस्टिवेंट नहीं दिखता है सेंटर में यह केबिन लैंप दिया गया बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा और यह आपकी संरूफ हो गई जो मैंने आपको बाहर से दिखा दी थी अब दोस्तों पीछे की जितनी बाती हो गई जरूवत की जो बाती हो गई है अब चलते हैं गारी के जो फ्रेंट है मतलब है ड्राइवर को ड्राइवर से वो आपको चेक कराएंगे तो पहले आप इधर स्पेस देखो दिल खुश ह जाता है जब भी इसको देखते हैं इस गाड़ी को देखते मुझे बहुत अच्छा लगता इसको देखकर एक तो इसके सेफटी फीचर्स की विजए से इतनी ज्यादा सिक्योर गाड़ी है फिर इसका जो डाश बोर्ड है एक्स्टीर डिजाइन है सब कुछ आपको टॉप कि जो seat adjustment से वो देख लेते हैं तो यह आपको back height दोनों मिलता है manually आपको करना पड़ेगा automatic adjustment नहीं दी गई है headrest adjustable दिये गए हैं जो एक अच्छी चीज है और keys मैं इधर रख लेता हूँ फिलाल के लिए और seat पीछे कर लेता हूँ seat पीछे है चलिए back अंदर चलके adjust कर लेंगे तो चलते हैं गाड़ी के अंदर जिसके अंदर आना बहुत ही अच्छा सा experience है बहुत अच्छा लगता है अपर पाड बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड मिलता है जैसे जाना यूज कर लेना आपकी मर्जी पे यह depend करता है instrument cluster इसका मुझे बहुत अच्छा लगता है तो इसमें इतनी मस्त space occupy करी है न कि information आपको बहुत ही अच्छे से मिलती है थोड़े सी staring move कर लेते हैं इसमें कि एक comprehensive view पूरा मिल जाए पूरा butterfly सा effect आता है इसमें आप host of information access कर सकते हैं जैसे कि आप सामने देखने distance to empty और यह आपका जो बूल सकते हैं कि apm meter है speedometer है normal signaling है कि इसका height देखो आप कितना मस्त दिया गया है इसलिए viewing बहुत ही प्यारी सी आती lights बहुत ही मस्त यूज करी गई है इसमें टॉगल जैसे आपने हर गाड़ी में देखे हैं वाइपर और इंडिकेटर का steering पर आ जाते हैं तो इधर आपको dual combination steering दी गई है महिंद्रा की branding के साथ media controls हो गया इधर आपका cruise control हो गया मस्त वाला feature cruise control बहुत ही बढ़िया feature रहता है मेरे साथ सो तो हर गाड़ी में ये देना चाहिए तो काफी बढ़िया रहे गई है इसके बाद steering मैंने आपको दिखा दी है आज आते हैं साइड्स में तो ac-band का design आपको change मिलेगा center से पूरा इधर आपको bordering मिलती है silver और piano black का combination और इधर आप देखते हैं तो start stop button और आपका headlamp adjuster वह आपको दिया गया है दोस्तों यहां पे इसका यह पूरा यह उठा हुआ design आता है यह बहुत अच्छा लगता है मुझे बहुत ही बढ़िया सा feel देता है इसको use करना बहुत ही comfortable रहेगा काफी बढ़िया रहेगा usability इस possibility इसकी बहुत अच्छी वलकि मैं यह बोलूँगा especially इसके design की वज़े से तो driver side पूरा दोस्तों cover हो गया है पूरे जितने भी feature specs ने मैंने आपको बता दिये सारी चीजे मैंने आपको समझा दिये इदर बागी सारे feature specs आपको पढ़ने है as a whole तो नीचे चले जाए एका description में मैं आपको touch दरूर दिखाना चाहूंगा इसका यह देगे feel कर लीजिए आप बाकी अपने views बताना android auto apple car पे मिलता है radio eco sense media phone navigation car info settings e-manual पूरा इदर आपको यह piano black की पूरी बॉर्डरिंग मिलती है जो किसी भी गाड़ी के interior को बहुत ही अच्छा सा बना देती है बहुत ही जले जाना add rate ग्यानी enough है तो वहां पे आपको इस गाड़ी के और भी गाड़ियों के आपको sound checks मिल जाएंगे automobile words related बहुत सारी information मिलेगी अगर आप एक automobile lover हो तो आपके लिए काफी useful रहेगा नीचे आते हैं तो इदर आपके several controls हो गए और नीचे आ जाते हैं तो इदर आप जो AC control area है, automatic climate control आपको मिलेगा इसमें मुझे ये जो lighting display है इसका जो color है ये मुझे ball attractive लगता है बहुत अच्छा लगा है मुझे ये चीज़ देखकर काफी बढ़िया सा ये feel देता और आपको बहुत ही clear सा बिलकुल एक information मिलता तो ये मुझे काफी अच्छा लगता है और ब इदर आपकी पूरी हो गई convenient spaces, six speed gearbox model है पूरा ये chrome और piano black finish के साथ काफी बढ़िया सी silver पूरी finish दी गई है इदर काफी अच्छा लगता है ये बहुत अच्छे से design किया गया है मुझे तो ये gear बहुत अच्छा लगता है उसकी reach भी बहुत प्यारी सी है बाकि जो लोग भी चला रहे हैं वो अपने thoughts जरूँ share करें वाकि इदर आपकी convenient spaces हो गई हैंड़ेक मिलता है chrome button के साथ पूरी इदर इस्टिश finish दी गई है अंदर की spaces देख लो तो मस्त वाली space निकाल के दी गई इदर कोई भी इसमें if button नहीं है बंद कर देते हैं दोस्तों ये था इसका center part ज पर चाहिए थी कि आपको ये location perfect लगती है पूरा chrome bordering भी इदर दिया गया है center part में AC winds का design शायद मैंने नहीं बताया था ये आपको change मिलता driver co driver से elongated form में दिये गए और इदर अलका से chrome insert दिया गया है beautification के लिए system के दोस्तों सारे features पढ़ने तो description में चले जाना सारे features मैंने प ये आपको तिखाई दिया था ऊपर मिलती है open spaces और अंदर की देख लेते हैं तो ये आपका हो गया glove box जो इतना ज्यादा deep है कितना सारा आप इदर समान रख सकते हो बहुत सारी space इदर निकाली गई है ये देखिए इसको बंद करते हैं vanity चेक कर लेते हैं तो इदर आपका vanity दिया गया lid और light के साथ ये देखिए light आपकी ऊपर होगे फिर से खोल देता हूं ये देखिए must बहुत ही बढ़िया और इधर आपको vanity इधर भी मिलता है क्या बात है lid और light के साथ ये आपके इधर हो गया sunroof control ये देखिए sunroof की functioning जो आप लोग हमेशा बोलते होगी अगर आप बात करते हैं मेरे लिए safety जादा matter करती है feature वहले चाहें कम हो जाए लेकिन गाड़ी safe and secure होनी चाहिए जो XUV300 है इसमें कोई भी doubt नहीं है आपको दोस्तों ही वीडियो कैसा लगा अपने views ज़रू share कर देना नीचे comment section में महिंद्रा की पहले ज़रू visit कर लेना अ थार वाचिए